अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे दालचा। तो ये बनाएँगे हम बिना कद्दू के। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले अब हम इमली को भिगा कर रख लेंगे। सौ ग्राम इमली लेंगे और इसको अच्छे से पहले धो लेंगे। धो लेने के बाद में हम इसमें दो ग्लास पानी ऐड करके और इसको भीगने के लिए रख देंगे हम बीस से पच्चीस मिनट के लिए। और जब इमली अच्छे से भीग जाएगी, हम इसका रस निकाल कर इसको छान के रख लेंगे। और ये दालचा बनाएँगे हम तुअर की दाल के साथ में। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो प्रेशर कुकर में 250 ग्राम तुअर की दाल को धोकर ऐड कर लेंगे। हरी मिर्च ऐड कर लेंगे पाँच से छः। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, कुकिंग ऑयल एक टेबलस्पून, दो ग्लास पानी ऐड करेंगे। अब हम इसको प्रेशर कुक कर लेंगे। तो इसके लिए अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसको पकने के लिए रख देंगे फ्लेम ऑन करके। पाँच से छः सीटी होने तक पका लेंगे और पाँच से छः सीटी हो जाने के बाद में अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे। अब हम दाल को घोंट लेंगे इस तरह से। दाल बिल्कुल पेस्ट की तरह हो जाना जब तक हम ये घोट लेंगे। तो ये देखिए अब ये जो दाल है अब अच्छे से मैश हो गई, बिल्कुल पेस्ट की तरह हो गई। अब हम इसको बघार लेंगे। तो प्रेशर कुकर में कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे। दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे और साबित गरम मसाले में लेंगे दालचीनी, लौंग, इलायची, शाहजीरा। अब हम प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। अब ये प्याज का कलर चेंज हो गया तो अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे दो टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर दो टीस्पून, हल्दी पाउडर आधा टीस्पून, दो टीस्पून नमक। तो मिर्च नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर ले सकते। अच्छे से मिला लेंगे मसाले ऐड करने के बाद में। छः कटे हुए टमाटर ऐड कर लेंगे अब। 500 ग्राम मटन ऐड कर लेंगे। अच्छे से भून लेंगे अब हम पाँच मिनट के लिए। पानी ऐड कर लेंगे एक गिलास और इसके बाद में अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसको प्रेशर कुक होने के लिए रख देंगे। आठ से दस सीटी होने तक मीडियम हीट पे पका लेंगे। आठ से दस सीटी हो जाने के बाद में अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे फ्लेम ऑफ करके।
प्रेशर कुकर का ढक्कन निकालने के बाद में अब हम फिर से फ्लेम ऑन करके इसको भून लेंगे पाँच मिनट के लिए। अब ये गोश्त और टमाटर अच्छे से भुने गए तो अब हम इसमें ऐड करेंगे करी पत्ता, कोतमीर और हरी मिर्च। गरम मसाला पाउडर दो टीस्पून, धनिया पाउडर दो टीस्पून। अब हम मैश की हुई दाल ऐड कर लेंगे। और अगर आप लोग तुअर की दाल के साथ में इसको नहीं बनाना चाह रहे हैं तो चने की दाल के साथ में ही बना ले सकते। अब हम इमली का निकाला हुआ खट्टा ऐड कर लेंगे तो ये भी आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर ले सकते। दो ग्लास पानी ऐड करेंगे अब। अब ये पका लेंगे हम 20 से 25 मिनट के लिए मीडियम हीट पे। तो इमली का खट्टा आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर ले सकते। और पानी भी कितना ऐड करना चाह रहे हैं, पतला या गाढ़ा, जिस तरह की कंसिस्टेंसी रखना है उस तरह की रख ले सकते। तो 20 से 25 मिनट तक इसको पका लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। ये दालचा बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए और इसको सर्व कर सकते हैं बघारा खाना फिर या तो प्लेन राइस के साथ में भी। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।